तो कैसे आप लोग? आज मैं बात करने जा रहा हूँ एक ऐसी चीज की जिसे हर कोई बड़े आराम से इस्थमाल करता है नई नई मैं चड़ी बनिया नई बेच रहा हूँ मैं बात कर रहा हूँ एक ऐसी चीज की जिसे तुम खुद स्वैंग वैंग अपने आप इस्तमाल करते हो तो कोई दिक्कत नहीं होती लेकिन जैसे कोई दूसरा इस्तमाल करे तो गाली थी या बच्पन में तुम्हारे माबाप ने तुम्हें ये जरूर बताया होगा कि बेटा गाली नई देना दोंट अभ्यूस तुम्हारी टीचर ने तुम्हारी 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 तु मेरी अब जब तुम्हें हर को ये बात कह रहा है तो तुम्हारे दिमाग में बात बैठ चुकी है कि वैया चाहे अंगारे बने शोले या तोहर मनवा मंडोले गाली नहीं देना अब अगर तुम किसी से पूछोगे ना भाई साब ये गाली क्यों नहीं देनी चाहिए पुरी अगर गाली देने से किसी के खेत में पानी नहीं जा रहा होता या फिर बच्चे नहीं हो रहे होते तब तो यार समझ में भी आता है यह क्या कारूना बुरी बात है बहन चुत पागलों जैसे नशे का हमें पता है वो इंसान को अंदर से खतम कर देता है अब एक दिन अगर मैं गाली नहीं दूंगा तो मेरे शरीर में खुझली थोड़ना शुरू हो जाएगी गाली देना बुरी बात है यह परंपरा की तरह होगा कोई प्राचे इंचूतिया जिसने गोशना कर दी होगी बढम डम डम बेरे बस तब सही चलता आ रहा है और और यह बीट बॉक्स क कांड में जलन मचना यह सारी खूबिया भगवान ने मुझे दिये इसलिए जन्मा हो मैं इस तर्ती पर अवतार हो मैं पहें जर्ट उस बात से फरक नहीं पड़ता तुम उन्हें गाली दे रहे हो किसी और को ना अरे जैसे वह प्यारे शब्द उनके कांड में पढ़ते है उनके दिमाग के घोड़े भगना शुरू हो जाते हैं आओ तुम्हें मैं एक लव स्चूरी सुनाता हूं एक लड़का और लड़की आराम से बैठे हुए थे फिर एक बदमाश लड़का नौटी बोई लड़की को छेंड़ने की कोशिश करता है और उसको भगाने के अरे तुझे ने आपको नहीं बोला मैं उसको फ्लेडी चीप डिस्गस्टिंग येलो फेलो फॉक ओफ अबे लेकिन तू भी तो के दिया ना फॉक ओफ फॉक ओफ पेहन के लिए ये कान परदाश के बाहर है और दूसरा जब मैं अपने दोस्तों के साथ आराम से की लोकी अंटी जितनी इज़्जत मेरा अंदर समाई है ना मैं सारी लगा के बात बोलता हूं तू क्या ले मेरा दोस्त मेरा रिष्टा मेरा गटबंदन मेरा संबंद मैं उससे गाली दू या फिर उसकी छाती पर इट फोड़ू अंटी तू क्या ले माभाप ने क्या सिख कोई पब्लिक में हलका हो रहा हो यह बात सुनने में बड़ी अजीब लगेगी लेकिन सेक्स एजूकेशन की तरह गालियों के बारे में भी पता होना जरूरी है ऐसे समझो एक साथ साल का बच्चा है जिसे दुनियाधारी के बारे में कुछ नहीं पता वो अपने पापा से पूछता है पापा पापा वो शाहिद मेरे को चूतिया बोला और सब हस पड़े क्या होता है चूतिया पेटे शाहिद मज़ग कर रहा था इस शब्द के बारे में तुम्हें जानने की कोई अविशकता नहीं बलकि भूल जाओ ऐसा कुछ हुआ था लेकिन क्यों कह दिया ना बस कह दिया अब इसे मैं कहता हूँ तयारे इस रमीन पे वला फेस फिर अगले दिन शाहिद दोबारा उस बच्चे को देख के चिलाता है एच चूतिया लेकिन इस बार वो साथ साल का बच्चा शाहिद को देखके मुस्कूराता है सोचो बाप पर क्या बीतेगी जब उसे पता चलेगा कि उसके बच्चे को किसी ने चूथ का आए और वो उसको देखकर मुस्कूरा रहा है तो इसलिए यार गालियों के बारे में पता होना बहुत जरूरी है उसका इस्तमाल करना ना करना वो तुम्हारे उपर है अब कुछ लोग मानते हैं जो इंसान गाली देता है वो किसी की इज़त नहीं करता उससे बेकार कोई इंसान नहीं है सबसे पहले जो ऐसा सोचते हैं उनकी इज़त करने की कोई जुरुत भी नहीं है अगर तुम्हें अपनी फ्रस्टेशन निकान लिए तो तुम लोग क्या करोगे अप्शन ए लॉंच चक मारके किसी का पैर तोड़ दोगे या उप्शन बी एक कमरे में जाके पूरे दिन की भड़ास निकालोगे अगर आपका जवाब उप्शन बी था तो कॉंग्रेचुलेशन्स मानव विकास अभी भी संभव है अब भड़ास निकालते वक्तो मूँ से गाली मक्षन की तरह फिसलती है नहीं तुमने किसी को ऐसे बड़ास निकालते हुए देखा है यार मेरी बीवी मेरे ड्राइवर्स के साथ भाग गी यार किती स्टूपिड है वो यार उसे भागना था तो वो अकेले भाग जाती ड्राइवर को क्यो साथ लेगी यार जेल जाने वाले ड्राइवर बड़े मुश्किल से मिलते है यार वो पागल है यार क्या करूँ यार यार खार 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 ऐसे दिमाग को संतुष्टी नहीं मिलेगी देंशन आ जाएगी उदासी चाजाएगी एक खाते पीते घर का बंदा नपुन सकता का शिकार हो सकता है तो जरूरी नहीं है वो इज़त नहीं करता बत्तमीज है और ये मत समझे न केडी कह रहा है इज़त से गाली दो बिल्कुल नहीं पता चल रहा है तुम में से कोई अपने पडोसियों को कह रहा है आओ बोशड़ी वालों चाए पीते हैं नई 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 गलत गलत रास्ते पे जा रहे यूटन मारो अब जब कोई हिंदी में गाली देता ना तो सब ऐसे ची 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 साला ये अनपड़ गरीब वलगार अब कोई इंग्लिस में गाली दे दे तो वो तो चलता है वो तो कूल है वो तो अमीर है उसने ये बोलने के लिए मेहनत की है पढ़ाई की है अगर दो बंदों की रोड़ पे लड़ाई हो जाना और एक बंदा कहे शट अप यू आसोल और दूसरा कहे जब बैगांडो पबलिक दूसरे वाले को धर लेगी सा मोहिक पिटाई हो जाएगी उसकी और हमारे इंग्लिस बेबी को पबलिक मिठाई के साथ घर बेजएगी कसम से सिद्धू पाजी साई इंग्लिस मैजिक बेच रहे हैं तुमने कभी सोचा है कि गालियों पे क्या बीचती होगी तुम उन्हें इस्तेमाल करते हो और उसके बाद उन्हें भूल चाते हो उनके साथ मजे करना सीखो यार इतनी बूरी नहीं है एक रात तो गुजारो उनके साथ मनोर के कोठे पे क्या पता वो तुम्हें चौका दे हिला दे डर्दे डिसको करा दे तो यार बस आज के लिए सरफ इतना ही मैं ये बिल्कुल नहीं कह रहा हूँ कि तुम लोग खुला गाली दे सकते हो मैं तो बस ये कह रहा हूँ कि गालियों को मजाक की तरह लेना चाहिए अगर तुम लोग मेरी इस बात से सहमत हो तो यार लाइक मारो और अगर मेरी ये खुबसूरत आवास पहली बार सुन रहे हो तो सब्सक्राइब करो वो जो लाल वाला बटन है उसके साथ हैंग आउट मारो या चिल करो मुझे नहीं पता बस क्लिक को जाना चाहिए चलो यार मैं जा रहा हूँ मनुवर का कोठा दूर नहीं बाए बहुत कि माबाप ने यहीं सिखाया है तुदा पेचा लाले खेच बारते का शोली यह एक लगई पेचो उड़िया नहीं पेच तुदा चुबार